Good morning everyone. Chapter read कर रहे थे हम फर्स्ट चैप्टर व्याकरण का अर्थ है आवश्यकता। तो हमने पढ़ा था कि भारत देश में और दूसरे देशों में बहुत सारी भाषाएँ बोली जाती है और किसी भी भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, लिखना हमें व्याकरण से ही आता है। व्याकरण के माध्यम से ही हम किसी भाषा को शुद्ध रूप से लिखना और बोलना सीखते हैं। आज हम पढ़ेंगे व्याकरण की आवश्यकता क्यों, हमें व्याकरण की आवश्यकता क्यों है। देखिए, कोई भी व्यक्ति शुद्ध भाषा का ज्ञान व्याकरण के बिना प्राप्त नहीं कर सकता है। कोई भी व्यक्ति जो है शुद्ध भाषा का ज्ञान व्याकरण के बिना प्राप्त नहीं कर सकता है। जैसे कोई भी भाषा है तो उसकी शुद्ध जानकारी हमें तब तक नहीं मिलती जब तक हम उसका व्याकरण नहीं पढ़ते। तो व्याकरण हमें किसी भी भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, लिखना और पढ़ना सिखाता है। उदाहरण के लिए यदि कक्षा में बच्चों के बैठने की कोई व्यवस्था न हो तो बच्चे इधर उधर बिखरे रहेंगे। यदि कक्षा में जब आप बैठते हैं तो आपके बैठने के लिए अगर बेंच नहीं होगी, स्टूल नहीं होगी, तो आप किस पर बैठेंगे? आप इधर उधर खड़े रहेंगे। यदि किंतु यदि उनके बैठने का एक नियम हो तो कक्षा में अनुशासन और व्यवस्था बनी रहेगी। लेकिन आपके बैठने के लिए स्टूल चेयर लगेगी और उनको एक सही क्रम में हम लगा करके आपको व्यवस्थित करके बैठेंगे तो आपकी कक्षा में बैठने का एक नियम होगा और उसके अनुसार अनुशासन और व्यवस्था कक्षा में बना रहेगा। तो उसी प्रकार जो शब्द होते हैं, जो वर्ण होते हैं, इन सबको भी हम क्या करते हैं, एक नियम के अनुसार रखते हैं। और जब हम इनका नियमों के अनुसार एक साथ रखते हैं तो नियमों के माध्यम से ही हम इसे व्याकरण में शामिल करते हैं और व्याकरण उन नियमों का ही हमें ज्ञान कराता है कि कौन से वर्णों का, कौन से शब्दों का और कौन से वाक्यों का हमें कहाँ प्रयोग करना है। और जब हम वाक्य सीख जाते हैं तो उसके बाद जो है हम बाकी चीज़ों को सीखते हैं। तो जैसे कक्षा में बैठने के लिए कोई नियम होता है तो उससे ही कक्षा में अनुशासन और व्यवस्था आती है। वैसे ही किसी भी भाषा को सीखने के लिए हमें व्याकरण के नियम और अनुशासन सीखने पड़ते हैं। व्याकरण के नियम सीखने के बाद ही हम उस भाषा को सीख सकते हैं। इसके बाद जो है हम कल पढ़ेंगे।